आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Jio Phone Next में यहाँ पर नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट कैसे कर सकते हैं। यानी कि अगर आपको अपने फ़ोन में ब्लूटूथ, वाईफाई या फिर मोबाइल डेटा से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट करके यहाँ पर उस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। तो इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए यानी कि नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट करने के लिए अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए और नेटवर्क सेटिंग्स रीसेट करने से आपका कोई डेटा डिलीट नहीं होता है। अगर आपने कोई वाईफाई कनेक्ट कर रखा होगा तो यहाँ पर उसका पासवर्ड रिमूव हो जाता है आपके फ़ोन से, तो फिर से पासवर्ड एंटर करके आप उसे कनेक्ट कर सकते हैं। सेटिंग्स में आने के बाद नीचे एक ऑप्शन आएगा सिस्टम के नाम से, सिस्टम पर क्लिक करिए। उसके बाद सिस्टम में आपके सामने ऐसा पेज आएगा, यहाँ पर एडवांस का एक ऑप्शन है, एडवांस पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको मिलेगा यहाँ पर रीसेट ऑप्शंस, रीसेट ऑप्शंस पर क्लिक करिए और फर्स्ट ऑप्शन आपको मिल जाएगा reset wifi, mobile and Bluetooth, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं this will reset all network settings including wifi, mobile data, Bluetooth. यहाँ पर अपनी वो सिम सेलेक्ट कर सकते हैं जिससे आपको यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही होगी। उसके बाद रीसेट सेटिंग्स पर नीचे क्लिक करिए, अपने फ़ोन का स्क्रीन लॉक एंटर करिए जो आप यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं स्क्रीन लॉक के लिए। फिर से रीसेट सेटिंग्स पर क्लिक करके तो यहाँ पर थोड़ा सा वेट करिए और वेट करने के बाद यहाँ पर आपको एक मैसेज शो हो जाएगा नीचे, network settings have been reset. उसके बाद बैक आइए और यहाँ पर आपकी नेटवर्क सेटिंग्स रीसेट हो जाएगी, आपकी वाईफाई, मोबाइल डेटा और ब्लूटूथ से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। तो यहाँ पर आपकी नेटवर्क सेटिंग्स रीसेट हो चुकी है, आपकी मोबाइल डेटा, वाईफाई और ब्लूटूथ से रिलेटेड जो प्रॉब्लम थी वो फिक्स हो जाएगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।